नमस्कार साथियों आज के विशेश प्रेस वार्ता में आप सभी का स्वागत है पेले कॉंग्रेस अध्यक्ष जी मलिकाजुन खर्गे जी आपको संबोधित करेंगे उसके बाद में हमारे पूर्व अध्यक्ष राहुल जी आप से बाचीत करेंगे और हमारे बीच में कॉंग्रेस संसिदिय दन के अध्यक्ष सोनिया गांधी जी भी मौझूद हैं मैं उनका भी स्वागत करता हूँ कॉंग्रेस अध्यक्ष मली कार्जुन खरगे जी क्योंगे इसको नहीं डाला शाहिए रेस्पेक्टेड मेडम सुनिया गांधी जी राहूल गांधी जी प्रियंका गांधी जी और इस मंच पे बैटे हुए हमारे पार्टी के सभी नेतागन आज जो देश में चुनाओं के रिजल्ट आए है ये मैं पहले कहूंगा ये जो रिजल्ट है जनता की रिजल्ट है और ये जनता की जीत है और लोकतंत्र की जीत है हम पहले से यही कह रहे थे हैं कि ये लडाई हमारी मोदी वर्सेस जनता है लोग हैं तो आट्रावी लोकसभा के चुनाओं में हम विनम्रता से जन्मत को स्विकार करते हैं इस बार जनता ने किसी एक दल को पूर्ण बहुमत नहीं दिया खास कर सत्तादारी दल बाजपा ने एक व्यक्ति एक चेहरे के नाम पर वोट मांगा अब ये स्पस्ट हो गया है कि ये मैंडेट मोदी जी के खिलाब गया है ये उनकी राजनाइतिक और नाइतिक हार है जो व्यक्ति बार बार अपने नाम से ही हर जगे ओट मांगते थे उनकी ये बहुत बड़ी हार है और नाइतिक द्रस्टी से ये तो उनको बहुत बड़ा नुक्सान हुआ है आप जानते हैं कि कॉंग्रेस पार्टी और हमारे इंडिया गटबंदन से बहुत प्रतिकूल माहुल में चुनाओ लड़ा सरकारी मशनरी ने कदम कदम पर अवरोध डाला बैंक खाते सीज करने से लेकर तमाम नेताओं के खिलाब अभियान चलाया फिर भी सुरू से आखिर तक कॉंग्रेस पार्टी का कैम्पेन सकारात्मक था पॉजिटिव था हमने महंगाई, बेरोजगारी, किसानों और मजदुरों की पधाली और समिदान संस्ताओं के अतुरूप्यों जैसे विश्वों को केंद्री मुद्दा बना कर हम जन्ता के सामने गए थे इन मुद्दों पर बड़ी संख्या में लोग हम से जुड़े, हमारा समर्तन किया प्रदान मंत्री ने जिस तरह का कैम्पेन किया, वो इत्यास में लंबे समय तक याद रखा जाएगा कॉंग्रेस के घोशना पत्र के बारे में मोदी जी ने जो जूट फैलाया, जन्ता ने उसे समझ लिया मैं इस मोके पर कहना चाहूंगा कि स्री राहूल गांदी जी की दोनों यात्राए भारत जोडो यात्रा और भारत जोडो न्याई यात्रा के दवरान लाखो करडो लोकों को मिला, लोकों की समझाओं को सुनना और आगे चलकर उन समझाओं का हल डूनना हमारे कैम्पेन का आधार बना हमने इसी को पांच न्याई और पच्चीस गारेंटी का नाम दिया और इसी के आधार पर हमने गारेंटी कार्ड बनाया, हमारे कार्यकरता उसे लेकर घरगर पहुँचे और लोकों को संपर्क करे इसके अलावा जो एक महत्मून बात है, वो भाजपा नेतरत की अहंकार की वज़े से हुई, उन्होंने धीरे धीरे सारे समिधानिक संस्ताओं के उपर गैर कानूनी तरीके से कबजा करने की कोशिश की, फिर इनका उप्योग विरोधी दल के खिलाब करने लगे, जो दब गया, उसे दबा के अपने तरफ लिया, जो नहीं दबे, उसकी पाटी को तोड़ दिया, नहीं तो फिर जेल में डाल दिया, लोकों को ये विश्वास हो गया था, कि मोदी जी को एक मोका और मिला, तो अगला हमला समिदान पर सीदा होगा, और लोकतंतर पर होगा, इसलिए लोकों को इसके प्रमाण नए संसत सत्र के साथ ही दिखेंगे, खुशी इस बात की है कि भाजुपा इस सेडेंतर में अब सपल नहीं हो पाएगी, मैं इस अवसर पर सीपीपी, चेरपर्शन, स्रीमती सुन्या गांधी जी, हमारे लोकप्रियनिता रहूल गांधी जी, प्रियांका गांधी जी का विशेश महीं दन्यवाद करना चाहता हूँ, और इन्हों ने दिन रात बराबरी से पूरे देश में कैमपेंग किया, और हमें एक मजबूत स्थिती में पहुचाने के लिए भारी मदद इन्हों ने की, और मैं ये कहूंगा कि इनके वज़े से हमको बहुत बड़ा प्रोचसान देश में मिला, और आज ये इस्तिती जो बनी है, उनके वज़े से बनी, और हमारे करडो कारिकरता जो है, देश में उन्होंने भी हमारा साथ दिया, इसलिए मैं बहुत बहुत उनको धनिवाद दे करता हूँ, आखिर मैं इंडिया गटबंदन के अपने सभी सातियों और सुबचिंतकों का धन्यवाद करता हूँ, सभी एक साथ मिलकर, एक स्वर में रहे, सभी ने मिलकर परचार किया, और एक दूसरे की मदद की, हमारे हजारों, लाखों कारिकरताओं ने अच्छे तालम के साथ काम किया, आप सभी का धन्यवाद, अभी हमारी लडाई अंजाम तक नहीं पहुंची है, हम सब को आने वाले दिनों में इसी तरह लोगों के अधिकारों के लिए, समीदान की रक्षा के लिए, लोगतंत्र के बचाओं के लिए, देश की तरक्की के लिए, सीमाओं पर सुरक्षा के लिए लड़ते रहना चाहेंगे, हमेशु निश्चित करना होगा कि संसद सुचारू रूप से चले, विपक्ष के मुद्दों को प्रात्मिक्ता मिले, संसद में उन पर भैस हो, आने वाले दिन महत्पूर्ण होंगे, हम आप से बात करेंगे, जब कभी भ मोका मिले, आप सभी को मेरा धन्यवाद, और आपका साथ भी हमको रहा, और हमने चुनाओं में भी, जहां जहां हमको जितना हो सकता है, वो साथ आपने दिया, इसलिए आप सभी को भी मुद्दों करता हूं, और सभी को नमस्कारू शुक्रिया खरगे जी, मैं राहुल जी से गुजारिश करूँगा, वो आपको सम्भोजित करें, खरगे जी, आपने बड़ी सही बात बोली, जहां तक आप हमारी मदद कर सकते थे, उसी लेवल तक मदद की, देखिए, ये चुनाओं इंडिया घटबंदन और कॉंग्रेस पार्टी, सिर्फ एक राजनेतिक दल के खिलाफ नहीं लड़ी थी, ये चुनाओं हम पीजेपी, एक राजनेतिक दल, हिंदुस्तान के इंस्टिटूशन्स, हिंदुस्तान का जो पूरा गवर्णन्स का स्ट्रक्चर है, इंटेलिजन्स एजन्सीज, CBI, ED, ये सब, आधी जुडिशर इन सब के खिलाफ हम लड़े थे, क्योंकि इन सब संस्थाओं को, इन सब इंस्टिटूशन्स को, नरेंद्र मोधी जी ने, और अमित शाह जी ने, क्याप्चर करा, धमकाया, डराया, पर इसकी तो मैं बात करता रहता हूँ, आपको मतलब काफी बार कहा है, कि आपका भी रोल रहना चाहिए, और उस रोल को, काफी लोगों ने किया, काफी लोगों ने खुलके किया, काफी लोगों ने छुपके किया, और आपके एमोशन् है लड़ाई समविधान को बचाने की थी constitution को बचाने की थी और मैं आपको सच बताऊं तो मेरे mind में था पहले से जब इन्होंने हमारा bank account cancel किया जब chief ministers को जेल में डाला पार्टियां तोड़ी मेरे mind में था कि हिंदुस्तान की जनता अपने समविधान के लिए एक साथ खड़ी होके लड़ जाएगी और ये सच साबित हुआ मुझ में भरोसा था और मैं हिंदुस्तान की जनता से इंडिया गडबंधन के पार्टनर से कॉंग्रेस पार्टी के हमारे सब नेताओं और बबबर शेर कार्यकरताओं से दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ आपने सविधान को बचाने का पहला और सबसे बड़ा कदम ले लिया है कॉंग्रेस पार्टी ने इस चुनाओं में कॉंग्रेस पार्टी के सब नेताओं ने दो तीन चीजें की सबसे पहले हमने इंडिया गडबंदन के पार्टनर्स की रिस्पेक्ट की उनकी जो विशिस थी उनको हमने साथ लिया और आपने देखा होगा कि जहां भी गडबंदन लड़ा हम एक होके लड़े दूसरी बात कॉंग्रेस पार्टी ने क्लैरिटी से हिंदुस्तान को एक निया विजन दे दिया है प्रो पूर विजन प्रो प्रड़क्शन विजन हिंदुस्तान को इंडिया गडबंदन ने साफ दे दिया है यह जो हमारा performance हुआ है इंडिया गडबंधन का performance हुआ है इसके पीछे constitution जो reservation पर बीजेपी ने आकरमन किया गरीबी अदानी जी के आपने stocks तो देखे होंगे देखें देखें उस stocks उनके तो बड़ी interesting बात है जनता अदानी जी को मोदी जी से directly correlate कर रही है मोदी जी की हार होती है stock market कहता है भाई हम मोदी जी गए तो अदानी जी गए मतलब direct relationship है corruption की relationship है और देख ने नरेंदर मोदी जी को साफ कह दिया है कि हम आपको नहीं चाहते है and this is the main thing that this election has said the country has unanimously and clearly stated we do not want Mr. Narendra Modi and Mr. Amit Shah to be involved in the running of this country we do not like the way they have run this country we do not appreciate the way they have attacked the constitution we do not appreciate the way they have run this country for the last 10 years so that is a huge message to Mr. Narendra Modi I'd like to thank everybody who has participated in this election I am extremely proud of the people of India I am extremely proud of the people who have resisted this onslaught on the constitution और अंत में मैं आपको कह दूँ कि इसको बचाने का काम हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोगों ने किया है सबसे गरीब लोगों ने किया है मजदुरों ने किया है किसानों ने किया है गलेतों ने किया है आदिवासियों ने किया है पिछडों ने किया है इन लोगों ने इस constitution को बचाया है इस Constitution ये Constitution देश की आवाज है बहुत सारे लोग ने इसको नहीं बचाया छुप रहे गए थे मगर हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोग सबसे कमजोर लोग खड़े हो गए और उन्होंने इस Constitution का बचाया मैं उनका धन्यवाद करना चाहता हूँ उनके उनसे कहना चाहता हूँ कि Congress Party आपके साथ खड़ी है जो हमने आपको वाइदे किये थे हम वो वाइदे आपके लिए पूरे करेंगे जाती जनगर्ना महालक्ष्मी ये हमारे वाइदे हैं धन्यवाद शुक्रिया राउल जी अभी तीन चाह सवाल सिर्फ हम लेंगे एक मिनिट एक मिनिट प्लीज एक मिनिट शान्त हो जाईए प्लीज शान्त हो जाईए प्लीज शान्त हो जाईए एक मिनिट शान्त हो जाईए एक मिनिट शान्त हो जाएए एक मिनिट खरके जी और राहूल जी आपका चार पांच सवाल लेंगे संजीव एक मिनिट एक एक करके चिलाईएगा मत प्लीज चिलाईएगा मत एक मिनिट खरके चार प्लीज आपका प्लीज एक मिनिट शान्ट है। We are going to have a meeting with our partners, the India Alliance partners. I believe that meeting is tomorrow and these questions will be raised there and they will be answered there. We respect our Alliance partners and we are not going to make statements in the press without asking them their opinion. Sir, you are saying that this is a horrible victory, a victory victory. If you are not in a position in Vipaksh, you do not do it before, because the number of India and India Alliance is not much more than before, if you do not do it before, how do you do it for them to be able to do it again? That is the question you are asking. You are asking for another way. Tomorrow we will decide. There is a meeting of India's government. Tomorrow we will decide our Alliance. There is a very fine line. Whatever the India government will decide, we will take action. The Press Secretary of State for the State Supreme Court. President Khandel, MPH, the Minister of State of State, the Minister of State, the Minister of State niżah, the Dimitri Narendra, Narendra, the Master of State, the Council of State, which is not made possible. चाहिए क्या आपको लगता है कि बीजेपी में भी खेमे बंदी होगी इसको लेके और क्या खुद नरेंद मोदी को ये फैसला लेना चाहिए देखिए अभी राहूल गांदी जी ने आपके सामने स्पस्ट किया जब तक हम अपने अलाइंस पार्टनर से बात नहीं करेंगे और जो नए पार्टनर हमको जुड़ने वाले हैं उनसे भी किस तरीके से हम बात करके अपने को मिजॉर्टी बना सकते हैं वो देखेंगे सारे स्टैटिजीज अगर यही मैं बोलूँगा फिर मोदी जी हुशार हो जाएंगे इसलिए जराम जी जराम जी जराम जी और आप दोनों सीटों से जीते हैं बढ़ाई आप कौन सी सीट रखने वाले हैं नहीं सब दोनों सीटों से जीता हूँ और राइबरेली और वाइनार के जो वोटर्स हैं उनका दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ अब डिसाइड करना है कौन सी सीट पे मैं रहूँगा थोड़ा पूछूँगा और फिर डिसाइड करूँगा दोनों सीटों में तो नहीं रह सकता हूँ बट अभी डिसाइड नहीं किया है राउल जी भारत जोड़ो यात्रा के लिए जब आप निकले थे तब से लेके अब तक काफी लंबी यात्रा रही काफी बीच में उतार चड़ाओ आए अब सव का अकड़ा आपने चुआ है 2009 में जब इसी तरह का मैंड़ेट आया था तो पार्टी के इंदर दो रहा थी एक हम विपक्ष में रहें पार्टी मजबूत करें हैं सरकार के साथ जाए 2009 में 2009 में तो क्या बात दो 2009 में दोबारा जब पहुमत मिला था तब एक राही थी कि आप विपक्ष की पॉलिटिक्स करके पार्टी को मजबूत करें अब मैं पूछ रहा हूँ अब आपसे पूछ रहा हूँ दो चीज़ें यह जो मेंडेट मिला है आप अपोजीशन में रहके आप और पार्टी मजबूत करना चाहते हैं कॉंग्रेस पार्टी है बाकी पार्टीया है और उनके साथ अभी हमारा डिसकाशन नहीं हुआ है हमने उन से कहा था इंडिया पार्टनर से कहा था कि चुनाओ के बाद पांच तारी को हमारी मीटिंग होगी और उस मीटिंग में हम यह जो सवाल है इसको डिसाइड करेंगे तो सच मुझ में इस सवाल का जवाब आज हमारे पास है नहीं कल होगा अमेठी में आपके लिए कहा गया कि राहूल गांदी ने अपने पिये को चुनाओ लडा दिया अब उन्हीं किशोरी लाल शर्मा जी बीजेपी ने कहा था बीजेपी लोगों को रिस्पेक्ट नहीं करती है और आज उन्हीं किशोरी लाल ने हरा दिया तमीज से बात नहीं करती है मगर किशोरी लाल शर्मा जी जो है वो चालेस साल से अमेठी में कॉंग्रेस पार्टी के लिए काम कर रहे है और उनका अमेठी की जनता के साथ रिष्टा है शायद बीजेपी के लोगों ये बात समझ नहीं आई थी कि किशोरी लाल शर्मा जी अमेठी से बहुत closely connected व्यक्ति हैं और इसलिए उनकी जीत निश्चित थी और मैं उनको congratulate करना चाहता हूँ कि अच्छी तरह वो जीते हैं और उनको बारे में ये कहना कि वो PA हैं, stunner हो हैं, ये बिलकुल गलत है ये offensive है, ये नहीं कहना चाहिए राहुल राहुल जी मैं मोहित हूँ न्यूज नेशन से आपने एक बात बोली जो मैं इसके जवाब देना चाहता हूँ देखिए UP की जनता से मैं कहना चाहता हूँ आपसे जादा political wisdom मतलब आपने कमाल करके दिखा दिया UP के जनता ने कमाल करके दिखा दिया नहीं नहीं, बहुत सारे स्टेट्स ने कमाल करके दिखा है मगर UP ने हिंदुस्तान की राजनेती समझ कर constitution पर खत्रा समझ कर उत्तर प्रदेश ने constitution की रक्षा की है और मैं सब स्टेट्स का धन्यवाद करना चाहता हूँ मगर उत्तर प्रदेश को मैं special कहना चाहता हूँ आपने Congress Party का India कटबंधन का समर्थन किया बहुत बहुत धन्यवाद राहुल जी राहुल जी और इसमें UP में एक और बाद मैं बोल देता हूँ एक और बाद UP के बारे में बोल देता हूँ इसमें मेरी बहन प्रियंका गांधी का भी काम है तो यहां पीछे चुपी होई है राहुल जी शुक्रिया साथियों शुक्रिया हो गया राहुल जी राहुल जी सब्सक्रियर सक्थियर सक्षियर्ण सक्षियर्ण धुस्षियर्ण यहां जी राहुल जी झाल झाल